हम एक एक्टिविटी शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम वाल हैंगिंग बनाएंगे जैसे अभी हमने कुछ हरसा पहले एक ब्लैंकिट की एक्टिविटी की थी और उसमें मैंने आपको मुख्लिफ ब्लॉक्स और ग्रैनी स्कुर्स बनाने सिखाए थे इसी तरह इस वाल हैंगिंग में मैं आपको मुख्लिफ साइजेज, मुख्लिफ पैटरन के डोईलीज बनानी बताऊंगी फिर उनको हम रिंग में कैसे अटेच्च करेंगे वो सिखाऊंगी और तरह लास्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इन तमाम रिंग्स को हम आपसे कैसे ज्वाल हैंगिंग तयार करेंगे दस से ज्यादा इसकी वीडियो होंगी और मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि कोई चीज आप मिस नहीं करते हैं और अगर वीडियो को आप step by step follow करेंगे तो आप भी बिल्कुल ऐसे ही patterns बना सकते हैं आज मैं आपको डोईली का ये वाला pattern बनाना सिखाऊंगे बहुत easy pattern है इसमें 16 rounds बनाए हैं मैंने 16 rounds है इसमें और डोईली का क्या size है और किस size का मैंने ring यूज़ किया है ये वीडियो में मैं आगे चल के आपको बताती हूँ आएए देखते हैं कि इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की जरूरत है इसको बनाने के लिए जो material यूज़ करेंगे उसमें धागा ले रही हूँ मैं बारीक आप इसकी जगा बारीक उन भी इस्तमाल कर सकते हैं 3 ply की 2 ply की उन आप इस्तमाल कर सकते हैं measurement tape है जो भी आप material यूज़ करें उसके according होगा आपके पास मैं चुकी ये धागा इस्तमाल करी हूँ तो मैं पढ़ छे नंबर का होग है रोज का कैंची ले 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 सुई जो भी डूइली का pattern आपका बनेगा उसके size के हिसाब से आपने ring लेना है जो भी आपका size आए उसे एक इंच से लेकर दो इंच तक बड़ा आपने ring लेना है अब आप wooden ring भी ले सकते हैं metal का ring भी ले सकते हैं इसमें plastic के ring भी आते हैं वो भी ले सकते हैं plastic के ring को अगर आप इस तरह जूट से cover कर लेंगे तो वो थोड़ा fancy लुक देगा आपकी मर्जी है आप इसमें से कोई भी इस्तमाल कर लें फिर hot glue जरूरी है अगर hot glue नहीं है आपके पास तो आप कोई और भी glue इस्तमाल कर सकते हैं वीडियो में आगे चलके मैं आपको बताऊंगी कि इसकी क्या जरूरत है तो आईए pattern की तरफ चलते हैं कि मैजिक रिंग बनाएंगे चेन वन अब मैजिक रिंग में हमने ऐसी बनाने ऐसी यानि सिंगल क्रोशे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और ग्यारा और ये बारा बारा सिंगल क्रोशे बनाएं मैजिक रिंग की टेल खेंच के इसको बन कर देंगे और पहले सिंगल क्रोशे में स्लिप स्टिच करेंगे राउंड टू पांच चेन एक दो तीन चार पांच नेक्स सिंगल क्रोशे में टीसी बनाएंगे दो चेन नेक्स स्टिच में डीसी दो चेन नेक्स स्टिच में डीसी ओल अराउंड इसी तरह ये वला राउंड कम्प्लीट कर लें राउंड टू कम्प्लीट हो गया आखर में दो चेन और जो शुरू में हमने पांच चेन बनाए थी में उसमें थर्ड चेन में एक दो तीन थर्ड चेन में Slip Stitch कर लें इस राउंड में हमारे पास 12 DC है हर DC के बाद 2 Chain है Round 3 3 Chain Same Stitch में DC 2 Chain Next Stitch जो DC है, दो Chain को Skip करेंगे Next जो DC है इसके उपर DC बनाएंगे सेम स्टिच में एक और डीसी दो चेन नेक्स स्टिच के उपर दो चेन को स्किप करेंगे नेक्स डीसी के उपर डीसी एक और डीसी फिर दो चेन और इसी तरह बनाते हुए ये राउंड कम्प्लीट कर ले है राऊंड THREE कंप्लीट हो गया दो चेंग जहां शुरू में हम ने तीन ली थी थारण चेंग मेंगे है तीन चें एक दो थीन सेम चैनश की किया है एक cry बनाएंगे अब जो नेक्स है इसके उपर एक डिसी बनाएंगे दो chain एक दो अब जो पहला DC है इसके उपर हम दो DC बनाएंगे एक और दो और एक DC हम next stitch में बनाएंगे यानि अगले DC के उपर एक DC बनाएंगे दो chain next DC के उपर दो DC एक और दो और अगले DC के उपर DC इसी तहां बनाते हुए यह round complete कर ले राउंड कम्प्लीट हो रहा है दो chain जो शुरू में तीन chain बनाई थी थर्ड chain में slip stitch करेंगे तीन chain एक दो तीन सेम stitch में जहां slip stitch किया है एक DC बनाएंगे next DC के उपर DC बनाएंगे और next stitch में DC के उपर DC बनाएंगे राउंड फाइव दो chain पहले stitch में दो chain skip करने के बाद जो पहला DC है इसके उपर दो DC बनाएंगे next stitch में DC next stitch में DC दो chain इसी तरह दो chain skip करके पहले DC में दो DC next stitch में DC और next stitch में DC इसी पैटरन को फॉलो करते हुए यह राउंड कम्प्लीट कर लें राउंड फाइव कम्प्लीट हो गया दो chain शुरू में जो तीन chain हमने ली थी थर्ड chain में slip stitch करेंगे तीन chain एक दो तीन पहले stitch में जहां slip stitch किया है एक डीसी बिनाएंगे next डीसी के उपर डीसी next डीसी के उपर डीसी और next stitch में डीसी के उपर डीसी दो chain next डीसी के उपर डीसी बिनाएंगे एक यी stitch में दो chain स्किप करके ऐसी जैसे पिछले round में हमने बनाया था next stitch में डीसी next stitch में डीसी next stitch में डीसी round 6 में हम एक, दो, तीन, चार, पांच पांच डीसी का set बना रहे हैं फिर दो chain लेते हैं इसी तरह बनाते हुए इन भी कंप्लीट कर लें राउंड कंप्लीट हो रहा है तो चेयन कि पहले स्टिच में ऐनी रह या तीन जे जो हमने बनाएतं धर ड़िश में थर्ड चेम में सिलिप स्टिच करेंगे हमारे चे राउंड कम्प्लीट हो गए ऐसी शकल आ रही है इसकी नेक्स राउंड शुरू करते है राउंड सेवन तीन चैन जहां स्लिप स्टिच किया है इसी में डीसी बनाएंगे नेक्स स्टिच में डीसी बनाएंगे नेक्स स्टिच में डीसी बनाएंगे नेक्स स्टिच में डीसी बनाएंगे और नेक्स स्टिच में डीसी बनाएंगे दो चैन पहले स्टिच में पहले डीसी में दो डीसी बनाएंगे और अगले हर DC के उपर एक एक DC बना ले पिल्कुल पिछले राउंड की तरह ही बनेगा लेकिन इस राउंड में हमाई पास DC की तादाद पिछले वालों से ज्यादा होगी इस राउंड में हम दो, तीन, चार, पांच, छे छे DC का सेट बना रहे हैं इसी तरह यह राउंड केंप्लीट कर लें यह राउंड 7 केंप्लीट हो गया, दो चेयन छो शुरू में तीन चेयन बनाई है, थर्ड चेयन में इस्लिप स्टिच करेंगे राउंड 8 शुरू करते हैं तीन चेयन जहां प्स्टिच किया है सेमग resposta में DC बनाएंगे next stitch में dc बनाएंगे next stitch में dc बनाएंगे next stitch में dc next stitch में dc और next stitch में dc दो chain space आ गया दो chain बनाएंगे और next जो हमारे पास जितने dc हैं हर एक में एक dc सिवाए पहले वाले के पहले वाले में dc बनाएंगे पहले stitch में dc उसके बाद हर stitch में एक एक dc बना लें round 8 में हमारे पास साथ dc का सेट है इसी तरह बनाते हुए ये round कम्प्लीट कर लें राउंड एट कम्प्लीट हो रहे है दो चेन शुरू में जो तीन चेन थी उसकी थर्ड चेन में slip stitch करेंगे round 9 शुरू करते हैं तीन चेन पहले stitch में जहां slip stitch किया है dc बनाएंगे next stitch में dc बनाएंगे next stitch में dc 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 एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ राउंड नाइन में हम आठ डीसी का सेट बनाएंगे अब यहाँ पे हम थोड़ी तबदीली करेंगे पिछले राउंड की निसपत यहाँ पे हम तीन चेन बनाएंगे तीन चेन के बाद एज जैसे हम के पिछले राउंड में बनाते आ रहे हैं कि पहले स्टिच में हम दो डीसी बना रहे हैं और फिर अगले हर स्टिच में एक-एक डीसी एक-एक डबल क्रोश है चार, पांच, छे, साथ, और आठ और तीन चेन, एक, दो, तीन इसी पैटरन को फॉलो करते हुए यह राउंड कंप्लीट कर लें राउंड कंप्लीट हो रहा है, तीन चेन शुरू की तीन चेन जो हमने बनाई थर्ड चेन में स्लिप स्टिच करेंगे और round 9 complete हो गया तीन चेन राउंड 10 शुरू करते हैं जहां हमने slip stitch किया है उसी stitch में DC बना लें नेक्स डीसी के उपर DC नेक्स स्टिच में DC नेक्स स्टिच में DC नेक्स स्टिच में DC और इसी तरह तीन चेन से पहले तक जतने DC हैं सब में हम एक एक DC बना लेंगे इस round में हमाई पास एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ DC का सेट है फिर हम तीन चेन बनाएंगे और पहले DC के उपर दो DC नेक्स स्टिच में DC और इसी तरह बनाते हुए ये नौ DC का सेट भी हम कंप्लीट कर लेंगे यह हम राउंड 10 बना रहे हैं नेक्स स्टिच में DC और ये लास्ट डी सी के ओपर DC फिर तीन चेन इसी तरह बनाते हुए ये राउंड भी कंप्लीट कर लें राउंड कंप्लीट हो रहें तीन चेन और शुरू की जो तीन चेन थी उसकी थर्ड चेन में हम स्लिप स्टिच कर Navi 3 चे ने स स्टिच में स्लिप Size क्या है डिस հांगें यह स्टिच में दी अबानों यहां इस बनाएंगे नेक्स डिसी के ऊपर डी सी बनाएंगे नेक्सट इसे दिष्ट में डी सी इसी तरह तीन चेयन से पहले जितनेाव में यह ऊपर एक ते एक DC बना लिए अब गिनते हैं कितने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, राउंड 11 में हमारे पास 10 DC का सेट है, तीन चेन, एक, दो, तीन, जो पहला DC है, इसके उपर DC बनाएंगे, इसी तरह सेम स्टिच में एक और DC बनाएंगे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम पिछले तमाम राउंड बनाते आ रहे हैं, कि पहले DC में हमने दो DC बनाएं, अगले हर स्टिच में हम एक, एक स्टिच बनाएंगे, इसी तरह पैटरन बनाते हुए, यह राउंड कम्प्लीट कर लें, नेक्स राउंड में हमारे पास पैटरन चेंज होगा, तो फिर मैं आपको बताती हूंगे, नेक्स राउंड में हम क्या करेंगे, राउंड कम्प्लीट हो रहे है, तीन चेन, एक, दो, तीन, जो शुरू में तीन चेन बनाई थी, थर्ड चेन में, स्लिप स्टिच करेंगे, राउंड ट्वेल्फ, पहले स्टिच में स्लिप स्टिच करेंगे, अब तीन चेन, एक, दो, तीन, नेक्स स्टिच में, डी सी, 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 नेक्स्टिच में DC, नेक्स्टिच में DC और यह लास्ट डीसी, जो लास्टिच है इसमें हम स्टिच नहीं बनाएंगे, एक दो, तीन, चार, पांच, छे, सात और आठ, पहले तीन चेन को भी हम कंसिडर कर लेते हैं DC, तो 8 DC का सेट हमने बनाया, अब यहां पे तीन चेन, एक, दो, तीन, जो तीन चेन स्पेस है इसमें DC बनाएंगे, दो चेन, सेम स्पेस में DC बनाएंगे, तीन चेन, एक, दो, तीन, पहला DC छोड़के, नेक्स्ट डीसी में DC बनाएंगे, नेक्स्ट स्टिच में, दो, फिर तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, लास्ट DC को छोड़ देंगे, आठ, डीसी कंप्लीट हुए, तीन चेन, एक, दो, तीन, तीन, तीन चेन स्पेस में DC, दो चेन, सेम स्पेस में DC, तीन चेन, और पहले स्टिच को स्किप करेंगे, नेक्स्ट स्टिच में DC, इसी तरह, बनाते हुए, ये राउंड कंप्लीट कर लें, राउंड खत्म हो रहे, तीन चेन, डीसी, दो चेन, सेम स्पेस में DC, तीन चेन, राउंड के शुरू में जो हमने तीन चेन बनाई थी, इसकी थर्ड चेन में स्लिप स्टिच, पहले स्टिच में स्लिप स्टिच करेंगे, नेक्स्ट राउंड, राउंड थर्टीन, तीन चेन, एक, दो, तीन चेन, next stitch में DC, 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 last stitch में हम stitch नहीं बनाएंगे, इस राउंड में हम एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे DC का सेट बनाएंगे तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन यह जो हमने दो DC के बीच में दो चेन ली थी, इस चेन स्पेस में अब हम पांच DC बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और पांच, तीन चेन, एक, दो, तीन, पहले स्टिच को स्किप करेंगे नेक्स टिच में DC बनाएंगे, एक, नेक्स, दो, नेक्स, तीन, नेक्स, चार, नेक्स, पांच, और छे तीन चेन, एक, दो, तीन, जो वी बनावा है, दो DC के बीच में दो चेन, इस दो चेन स्पेस में हम पांच DC बनाएंगे दो, तीन, चार, और पांच, फिर तीन चेन, एक, दो, तीन, पहला स्टिच छोड़के नेक्स स्टिच में DC बनाएंगे बस इसी तरह बनाते हुए ये राउंड भी कंप्लीट कर लें राउंड थर्टीन कंप्लीट हो रहे है, तीन चेन, एक, दो, तीन, पांच, टीसी बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, तीन चेन, एक, दो, तीन, जो शुरू में हमने तीन चेन बनाई थी, इसकी थर्ड चेन में स्लिप स्टिच करेंगे नेक्स स्टिच में स्लिप स्टिच तीन चेन, एक, दो, तीन, नेक्स स्टिच में डीसी, नेक्स स्टिच में डीसी, नेक्स स्टिच में डीसी, यह अब हम राउंड फॉर्टीन बना रहे हैं तीन चेन, चेन स्टिच को स्किप करेंगे, जो हमने पांच डीसी बनाए हैं, उसमें पहले डीसी में डीसी, चैन वन, नेक्स टिच में डीसी, चैन वन, नेक्स टिच में डीसी, तीन चैन, एक, दो, तीन, पहले स्टिच को स्किप करेंगे, next dc में dc 1 next stitch में 2 next stitch में 3 next stitch में 4 अगले stitch को skip कर देंगे 3 chain 1 2 और 3 जो आ गई 5 हमारे पास dc का अगया इसमें पहले dc में dc बनाएंगे chain 1 next stitch में dc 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 chain 3 इसी तरह बनाते हुए यह राउंड कम्प्लीट कर लें यह राउंड कम्प्लीट हो रहा है तीन चैन पहले dc में dc chain 1 next stitch में dc chain 1 next stitch में dc chain 1 next stitch में dc dc chain 3 एक दो तीन तीन चैन के बाद जो हमने स्टार्ट में तीन चैन ली थी इसकी थर्ड चैन में स्लिप स्टिच करेंगे यह हमारे 14 राउंड कम्प्लीट हो रहे हैं अब नेक्स राउंड बनाते हैं राउंड 15 नेक्स स्टिच में स्लिप स्टिच करेंगे तीन चैन एक दो तीन नेक्स स्टिच में dc तीन चैन एक एक दो तीन पहले dc में dc बनाएँगे एक सैम स्टिच में dc दो चैन नेक्स तिच में dc सेम स्टिच में एक और DC, दो चेन, नेक्स स्टिच में DC, दो चेन, नेक्स स्टिच में DC, सॉरी, यहाँ पर एक DC और बनेगा, थर्ड स्टिच में मैंने एक ही DC बनाया, जबके यहाँ दो DC बनेंगे, दो चेन, नेक्स स्टिच में दो DC, दो चेन, और नेक्स स्टिच में दो DC, यानि हमने जो प्रिवियस राउंड में पांच DC बनाये थे, एक, दो, तीन, चार, पांच, हर एक DC के उपर हमने दो DC बनाये, बीच में दो चेन बनाई, फिर दो DC, इसी तरह यह राउंड हमनें कम्प्लीट करना है, फिर तीन चेन, एक, दो, तीन, पहले DC को स्किप करेंगे, नेक्स स्टिच में DC, नेक्स स्टिच में DC, तीन चेन, और यही वाले पैटरन को रिपीट करते जाएंगे आगे, इसी तरह यह वाला राउंड भी कम्प्लीट कर लें, राउंड फिफ्टीन कम्प्लीट हो रहा है, नेक्स स्टिच में DC, दो चेन, नेक्स स्टिच में DC, एक और DC सेम स्पेस में दो चेन, next dc में 2 dc 1, 2, 2 chain next stitch में 2 dc 2 chain next stitch में 2 dc 3 chain 1, 2, 3 जो शुरू में 3 chain बिनाई थी इसकी थर्ड chain में slip stitch करेंगे यह 15 राउंड कम्प्लीट हो गए पैटरिन की ऐसी शक्कर आ रही है अब नेक्स राउंड शुरू करते हैं chain 1 जो दो स्टिचेज हैं इन दोनों के बीच में सिंगल क्रोशे chain 1 अब जो यह वला हमने पैटर्न बनाया इसमें फर्स जो दो डीसी हैं इनके बीच में डीसी बनाएंगे एक डीसी और बनाएंगे इस डीसी के उपर पीकॉट स्टिच बनाएंगे तीन चेन और इस तरीके से यह पीकॉट स्टिच बन जाएगा एक डीसी और बनाएंगे सेम स्पेस में नेक्स दो डीसी जो दो चेन है इसको स्किप करते हुए अगले दो डीसी के बीच में सेम बिलकुल इसी तरह पैटर्न बनाएंगे एक डीसी दूसरा डीसी दूसरे डीसी के उपर पीकॉट स्टिच तीसरा डीसी भी सेम स्पेस में जो सेंटर वाला है सेट डीसी का पांच डीसी है ना दो राइट दो लेप्ट तो जो सेंटर वाले दो डीसी हैं इनके बीच में थोड़ा डिफरेंट पैटर्न है एक और दो डीसी तीन चेन एक दो तीन और सेम स्पेस में दो डीसी और बनाएंगे इस पे हम पीकॉट स्टिच नहीं बनाएंगे पहले दो पे बनाएंगे और अब अगले दो पे बनाएंगे नेक्स्ट दो डीसी के बीच में डीसी, दूसरे डीसी, पीकॉड स्टिच, तीन चेन और ये पीकॉड स्टिच और सेम स्पेस में एक डीसी और बनाएंगे नेक्स्ट और आखरी डीसी, दो डीसी, दूसरे डीसी के उपर पीकॉड स्टिच, और सेम स्पेस में एक डीसी और बनाएंगे ये पैटरन कम्प्लीट हो गया, चेन वन और अगले दो डीसी के बीच में हम सिंगल क्रोशे बनाएंगे, चेन वन और फिर से ये, यही पैटरन जो हमने यहां से शुरू किया, अब ये दुबारा से शुरू हो जागा, इसी तरह बनाते हुए ये राउंड भी कम्प्लीट कर लें, यह राउंड सिक्स्टीन कम्प्लीट हो रहे है, चेन वन, डीसी, दूसरा डीसी, दूसरे डीसी के उपर तीन चेन का पीकॉट स्टिच, सेम स्पेस में एक डीसी और, नेक्स्ट, दो डीसी के बीच में, डीसी, दूसरा डीसी, दूसरे डीसी के उपर तीन चेन का पीकॉट स्टिच, और सेम स्पेस में एक डीसी और, सेंटर वाला आगया, सेंटर वाले दो डीसी के बीच में, दो डीसी बनाएंगे, तीन चेन, सेम स्पेस में, दो डीसी और बनाएंगे, एक और दो, नेक्स्ट, दो डीसी के बीच में, डीसी, दूसरा डीसी, दूसरे डीसी के उपर तीन चेन का पीकॉट स्टिच, सेम स्पेस में, एक डीसी और, लास्ट, डीसी, दूसरे डीसी, एक, दो, तीन चेन, और पीकॉट स्टिच, सेम स्पेस में, एक डीसी और, चेन वन, और जो हमने पहला सिंगल क्रोशे बनाया था, उसमें, स्लिप स्टिच कर लें, चेन बन करके, यहां से धागे को काड़ देते हैं, और यह हमारी, नेक्स्ट डोईली रेडी है, यहां से इसको खेंच के टाइट कर दें, और इस धागे को वीविन कर लें, अब इसको हम फ्रेम में लगाते हैं, इसको नाप लेते हैं, इस डोईली का साइज आठ इंच से थोड़ा सा बढ़ता है, थोड़ा स्ट्रेच करें तो साड़े आठ तक आजएगा, अच्छा, हमने जिस रिंग में लगाना है, उस रिंग का क्या साइज है, वो देख लेते हैं, यह रिंग तकरीबन दस इंच का है, अब इसको इसमें अटैच हमने ऐसे करना है, जैसे डोईली नमबर टू मैंने आपको अटैच करनी सिखाई थी, बिलकुल उसी तरह इसको यह जो हमने तीन चेर्षेन स्पफेस ले है जो तीन चेर्षेन स्पेस है इस से हम धागा लेके परोके और रिंग के साथ डी seulement एटैच करेंगे, हर तीन चेर्षेन में जैसे यहाँ पर है जैसी यहाँ पर है, इन सब को इसी तरह उसी पैठरन की तरह वह मैंच करना है यह मैंने हर साइड से इसको अटैच कर लिए हम होट ग्लू लगा लेते हैं हर एक नॉट के उपर ताकि यह मजीद सेक्यूर हो जाए कर दो कर दो कर दो कर दोगी कर दो कर दोलू जाए यह मैंने होट ग्लू से सिक्योर भी कर दिया है और एक्षर टेल्स जो थी वो सारी काड़ दी है यह पैटरन की फ्रेंट साइड है आई होप इजी पैटरन था फिर भी कोई मुश्किल हो कुई सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं थेंक यू फॉर वाच्चिंग